मेरे अति प्रियो, क्या आप भले चंगे में हैं? कुछ न कुछ दिल में बोझ है, इसलिए जीवन में बहुत परेशान है ना। इस जगह को देख के दिल में थोड़ा शांति मिलेगी। बिल्कुल देखने में इतनी अच्छी है। ये जगह को आप देखना चाहते हैं, मन में प्रश्न उठता है ये जगह कहाँ है। तमिलनाडु की कन्याकुमारी सीमा को जब पार करेंगे, केरला के बीच में यहाँ है, उसका नाम है पूवार। बहुत सुंदर है। मैं भी पहले बार यहाँ आया हूँ। समुद्र के किनारे हैं, बैक वाटर भी है, बहुत ही सुंदर है। यहाँ हम नाव में आए हैं, बहुत सुंदर एक रिसॉर्ट भी यहाँ पर पाया जाता है। देखने से ही मन में बहुत ही चैन मिलती है, आनंदित है। बहुत सुंदर जगह है। आप भी यहाँ पर आके देख सकते हैं। समुद्र के किनारे हैं, चारों तरफ पानी है। यहाँ पर आके देखने के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है, आज आपका मन में कुछ दुख है, आपके दिल में कुछ बोझ है, इस बोझ के साथ आप इसको देख रहे हैं, वो परेशानी है, क्या करेंगे, किसी से कहने के लिए तैयार नहीं है। किसी को आपने अपने जीवन में खोया है या कुछ नुकसान है, कुछ परेशान है, मन में कुछ बोझ है, इसी किसी को कहने के लायक नहीं है, मन खोल के किसी से कह नहीं सकते हैं ना। लेकिन आज आपके दिल की बोझ के लिए प्रभु का वचन को आज हम ध्यान करेंगे। यशायाह 51 अध्याय का 12 वचन में, मैं ही तेरा शांति दाता हूं, मेरा बेटा मेरी बेटी चिंता ना करें। आज परमेश्वर आपसे कहता है, जो दिल की गहराई में चोट लगा उसको मैं चंगा करूंगा। वचन में प्रभु के बारे में कहते हैं, वो शांतिदायक परमेश्वर है, वही हमारे दिल में शांति दे सकते हैं। उसी शांतिदायक परमेश्वर का वचन कहता, मेरा बेटा तुम्हें चिंता नहीं करना, मेरी बेटी तुम्हें कभी चिंता नहीं करना, मैं तेरे संग हूं। सिर्फ मुंह के वचनों के द्वारा क्या शांति मिलेगा? नहीं। किसी घर में कोई अगर मर जाते हैं, सारे रिश्तेदार लोग वहां पर आके तसल्ली देने के लिए कोशिश करते हैं। सेवक लोग भी आते हैं, तसल्ली का वचन देख के और चले जाते हैं। उस वक्त में, उस परिस्थिति में थोड़ा सा दिल में तसल्ली और मिल जाती है। मैं एक बहन के घर में गया हुआ, उसका पति मर गए और मैं तसल्ली देने के लिए कोशिश किया और उनके बच्चे भी और कहने लगे, पिता तो मर गए लेकिन वो तो यीशु के संग रहते हैं और आपको चिंता नहीं करना। इतने सारे बच्चे आ गए हैं, चारों तरफ के लोग आके उनके दिल में तसल्ली देने के लिए कोशिश किया।
कभी कभी हमारे मन में भी ऐसे वचनों के द्वारा, शब्दों के द्वारा दिल में कभी तसल्ली नहीं मिलती है। मैं वहाँ पर बैठा हुआ था, मैंने सोचा इनके लिए क्या कहूँ, क्या कुछ शब्दों से कहूँगा, नहीं। परमेश्वर का वचन से मैंने वचन को पढ़ के प्रार्थना किया और बोझ के साथ उस वचन में रखकर हमने प्रार्थना की। मैंने कहा, ये परमेश्वर, मेरे वचनों के द्वारा इनके दिल में कभी भी तसल्ली नहीं मिल सकती। तेरा वचन के द्वारा इनके दिल की जो गहराई में जो परेशान है, चोट है, वो ठीक हो सकता है। पवित्र आत्मा का एक नाम है तसल्ली देने वाला। उनकी उपस्थिति में तसल्ली मिलती। उस सामर्थ्य को प्रभु वहां पर देने के लिए मैंने उस बहन के लिए प्रार्थना की और बोझ के साथ हमने प्रार्थना की, ये परमेश्वर, तेरी ही उपस्थिति के द्वारा, तेरे सामर्थ्य के द्वारा इनका दिल में तू तसल्ली देना है। मैं प्रार्थना करके आगे और बच्चे आके कहने लगे, जब आपने प्रार्थना किए थे उस वक्त मेरी माँ को प्रभु ने तसल्ली दी। परमेश्वर की उपस्थिति को देखिए। उस बहन कहने लगी, जब परमेश्वर का दास ने प्रार्थना किया, परमेश्वर की सामर्थ मेरे दिल में आया, परमेश्वर की उपस्थिति मेरे दिल में आया, मेरे दिल की सारे बोझ को प्रभु ने मुझसे दूर किया। वही परमेश्वर का उपस्थिति। आज परमेश्वर आपसे कहता है, मेरा बेटा, मेरी बेटी, तुम्हारे दिल में ऐसा बोझ है, किसी से कहने के लायक नहीं है, आपका मन में इतना दुख है, लेकिन परमेश्वर का उपस्थिति आपके पास आने वाला है। प्रभु का उपस्थिति आज उतरने वाला, परमेश्वर का तसल्ली देने का सामर्थ उतरेगा। प्रभु अपने तसल्ली से आपको भरने वाले हैं। हे प्रभु, इस बेटा की दिल को देखिए और इस बेटी की दिल को देखिए प्रभु जी, आज इनका मन में इतनी सतावट है, इनका मन में ऐसा बोझ है, वो किसी से कहने के लायक नहीं है, मन खोल के कह नहीं सकते हैं। परमेश्वर, तू ही आज अपने सामर्थ से, अपने उपस्थिति से, अपने तसल्ली देने की पवित्र आत्मा की ताकत से इनका दिल को भरना है। इनको आज तू चंगा करना है। आज इनकी दिल की बोझ को दूर करने के लिए यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ। इनके दिल की तसल्ली मिलने पाए, इनके मन की दुखों को आज दूर करना है। यीशु के नाम से इनको तसल्ली मिलने के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। सारे लोगों की दिल को तू दूर करना है। आज इनके जीवन में अद्भुत चमत्कार करना है प्रभु। यीशु के नाम से इस प्रार्थना को मांगते हैं पिता, आमीन, आमीन।